bearing number के आगे कुछ numbers लिखे रहते हैं MB, CH, CAK या और भी कुछ लिखा मिल सकता है ये इसके suffix या Charet back कह सकते हैं ये बहुत सारे types होते हैं कुछ cage को बताते हैं कुछ उसकी outer ring के specification को बताते हैं कुछ inner rings को बताते हैं और कुछ उसकी जो metrology यानिका, material और उसमें lubrication portrait किस तरा से होता है ये सब बताता है और इसमें चार gr长 होते है इस चार gr长 में आज हम एक group की बात करेंगे यह four grouped हमारे होते हैंsomething outer ring को बताता है दूसरा inner ring के स्पेसिफिकेशन को बताता है तीसरा केज को बताता है चोटरा उसके मेटरियल को बताता है तो इनमें से सिर्फ 今 इस केज की बात करेंगे यह कि केज के स्पेसिफिकेशन जो लिखे रहते हैं उनका क्या क्या-क्या मतलब होता है आयेगा वो देखेंगे सबसे फिर पर लिख रहता है M या फिर MA MB कहीं पर TN 9 या फिर अधर भी कुछ लिखा मिल सकता है यह सारे के स्पेसिफिकेशन से इनका मतलब क्या होता है वो समस्ते M का मतलब मेरा ब्रास से होता है देखिए कोई तो प्बंदे का एक साल बहर चल रहा है किसी का दो सार चल रहा तो क्या होता है कि आगे जो लिखे रहते हैं इनको Greek patterns इनको कहत粉 क्यें है वो हम deeply देखनी पाते हैं यानि कि किस application पर कौन सा suffix fit करता है fit बैठता है कौन सा लगाना चाहिए वो हम देखनी पाते हैं सिर्फ हम देखते है bearing number की 22-330 का हमने लगा लिया और इसकी life कम मिली ऐसा नहीं देखना इसके आगे जो specifications लिखे हैं वो सब भी देख लेना के जोगी वो हमारी brass cage होगी और इसमें भी थी तीर घारी घारी में तो यह अलग अलग लिखता क्यूं में यह अ क्तिछा क्यूं कृँ मिलता है और यह अलग में बनाया की GAN की में बाटा की वह वो सब भी देख लेना तो यह क्या हमारी रोलरि के संटर में चलती है, center में होती है, center में माना गया, लेकिन जो हमारी M A, यानि कि अगर A लग गया तो इसका मतलब है कि यह वाली brass cage हमारी center जो बनाएगी, वो हमारी outer ring पर बनाएगी, ना कि inner ring और cage पर बनाएगी, इस क्या गयाता है M B, MB अगर लग गया तो ये वाली केज जो हमारी है ये हमारी बनाएगी इनर रिंग पर सेंटर बनाएगी इसका एक example देख सकते हैं हमारा cylindrical rollers bearing है इसका example वो है cylindrical rollers bearing और इसका example हमारा जो taper roller bearings होते हैं वो आप देख सकते हैं वो आसानी से समाझ माँ जागा कि केज में थोड़ा थो देखने को ब्राज केज एक जैसी लगती है लेकिन कुछ अगर difference देखना है तो इसके example देख सकते हैं तो इन में भी थोड़ा थोड़ा difference होता यह का है यह outer ring पर center बनाती है और यह inner ring पर center बनाती है जो हमारी केज है और यह इसके center में बनाती है बोल्स के यह rollers कह लिए इनके center में बनाती है तो इनकेज में भी देख लेना तो application हमारी क्या है जो हमारे technical person industry के वो देखते हैं कि किस application पर कौन सा bearing feedback अब इस bearings के आगे देखें के यहां पर M अगर ना लिखें कुछ यह भी लिखा रहता है TN भी लिखा हुआ मिल सकता है इस bearing के आगे TN 9 भी मिल सकता है VG T1561 भी मिल सकता है और TNH भी मिल सकता है तो इनके मतलब क्या यहां जानते हैं इसका मतलब है हमारा P6P Bang Paul Center क्या मतलब है TN लिखा है हमारा P66P 006 का मतलब है कि इसकी जो हमारी के ज होगी वह Polymide की होग और इसकाần 6 का यह मतलब है कि इसकी जो रासाइनिक परिकृया है इसका एक कॉड है, डबल 6, इसमें 46 भी आता है, जो यहाँ पर है मेरा, और डबल 6 का यह मतलब है कि इसके जो कार्बन अनू होंगे, 6-6 के डिजिट में होंगे, इसलिए यह डबल 6, इसका एक कॉड दे दिया है, इसके पॉलिमाइट के जो मेट्रियल है, उसका, क्योंकि मेट्रियलोजी कितनी स्ट्रोंग होती है, कितने टेंपरेचर पर काम करती है, कितने प्रेशर पर काम करती है, यह सब मेट्रियलोजी काम करती है, इसलिए इसके कोडिंग दे देते है, डबल 6, और यहाँ पर दे दिया है, 46, तो यह पीए का मतलब क्या है, पीए का मतलब है है हमारा polyamide simply भासा में कहा देते हैं कि प्लास्टिक की जाली वाला बैरिंग है ठीक है तो यह polyamide की जाली होती है polyamide एक ऐसा material होता है जो temperature पर भी चल सकता है और हमारा इसमें भी specification लगा कि इतने कि इतने नहीं purchase करना यह भी देख लेना है या फिर इस application पर नहीं लगाना है कि सिर 22330 का वेरिंग लगा लेना है यह भी देख लेना है कि हमें केज कौन से specifications पर लगानी है क्योंकि आगे जो numbers लिखे हैं वह company ऐसे नहीं लिखती उनके पूरे अपने एक मतलब होते हैं तो बता रहे थे कि TN का मतलब है हमारा पी डबल सेंटर में होता है TN9 इसका मतलब है glass fiber rainforest यह glass fibers आता है हमारा polymide के अंदर ही polymide भी हमारी कहीं categories में बढ़ गया यह तो simply polymide लेकिन glass fiber के कुछ specifications बढ़ जाते हैं और specification बढ़ने के बाद इसका code रख दिया हमने यानिकि इसका suffix रख दिया हमने TN9 इसी तरह VG 1561 का भी rainforest में होता है हमारा जो glass fiber होंगे लेकिन इसका हमारा P46 के अंदर आ जाता है यानिकि इसकी राशाइनिक परिकिरिया कुछ अलग हो जाती है polymide इसी तरह हमारा glass fiber rainforest यह हमारा PEEK यह हमारा code होता है इसका PEEK इसका जिस तरह 46 से 66 से इसका PEEK यानिकि इसकी राशाइनिक परिकिरिया कुछ अलग होती है TNH की इसी तरह इनके यह वाले specifications हमारे polymide की जो होती है उसको दर्शाते हैं और यह वाले M वाले हमारे ब्रास को ब्रास में भी कही categories आती है polymide में भी कही categories आती है इसी तरह अगर हमारा कहीं पर यहां पर J लिखा मिल गया तो यह J हमारा steel cage को शो करेगा तो यह cage की कुछ specifications है इसी तरह suffix इसमें चार categories में बाटा गया है आज अपने सिर्फ cage की बात करिए इसमें inner rings होता है आउटर rings पर जो कुछ इसके holes या फिर एक strip groups दिया है वो क्यों दिया इसी तरह metrology के बारे में बताएंगे वीडियो में next topic पर बात करेंगा तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना टोपिक कैसा लगा है वीडियो कैसे लिए कमेर में जुरूर बताएंगे अच्छी लिएक लिएक चीन को सब्सक्राइब और वीडियो को शेर करना बिल्कुल नहीं नहीं कि नेक्ष वीडियो में नेक्ष लिए तब तक के लिए